नमस्कार, अमर उजाला देख रहे हैं आप। हमारी इस खास पेशकश में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ साहिल धुलिया और आज इस वक्त स्टूडियो में हमारे साथ एक बेहद ही खास मेहमान मौजूद हैं। वरिष्ठ ज्योतिषी पंडित जय गोविंद शास्त्री जी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, जिनसे हम जानने की कोशिश करेंगे शनि के ट्रांजिट के बारे में। साथ ही साथ हम ये भी जानना चाहेंगे कि जिस तरीके से साढ़े साती की बात जो चल रही है उस पर भी हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले शास्त्री जी, मेरा पहला सवाल आपसे यही है कि शनि का जो ट्रांजिट है ये होता क्या है?
ट्रांजिट का मतलब होता है परिवर्तन।
जी।
जब कोई ग्रह एक राशि से दूसरी राशि में जाता है उसको ट्रांजिट कहते हैं। जैसे आजकल अभी सूर्य मकर राशि में गए तो वो ट्रांजिट हुआ।
जी।
इसी तरह से शनिदेव 24 तारीख को, 24 जनवरी को मकर राशि में जा रहे हैं तो वो ट्रांजिट हुआ। ट्रांजिट का मतलब राशि परिवर्तन।
जी शास्त्री जी, आपसे हम एक एक राशि के बारे में भी जानेंगे कि उन राशियों पर किस तरीके का प्रभाव पड़ने वाला है इस साढ़े साती का और शनि देव का मकर राशि में प्रवेश करने का। लेकिन उससे पहले मैं ये जानना चाहूंगा कि जो आम लोगों के जहन में एक सवाल होता है कि क्या जो हम रोजमर्रा के काम करते हैं क्या उन पर भी इस साढ़े साती का असर पड़ता है या पर्टिकुलर किसी एक राशि पर ही इसका असर होता है?
नहीं, ये हर राशि पर असर पड़ता है।
जी।
शनिदेव की तीन तो साढ़े साती हो गई, दो ढैया हो गई, तीन दृष्टि हो गई, लगभग पूरे भचक्र को शनिदेव घेरे रहते हैं। कोई राशि हमेशा कहीं न कहीं से इनकी दृष्टि हर राशि पर निगाह एकदम कड़क रखते हैं शनिदेव की कौन सी जीवात्मा कैसा कर्म कर रही, क्योंकि इनको भगवान शिव ने मृत्यु लोक का दंडाधिकारी बनाया हुआ है।
जी।
तो ये पूर्णतः हर राशि को हर बार हर क्षण प्रभावित करते हैं, किसी को कम किसी को ज़्यादा।
जी। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहली राशि मेष राशि की अगर हम बात करें तो साढ़े साती का मेष राशि पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है?
आ, बड़ा अच्छा सवाल आपका। मेष राशि के लिए आ, कई तरह के योग बन रहे हैं। एक तो शनिदेव अगर आपकी राशि से दशम कर्म भाव में चले गए, शशक योग बन जाएगा।
जी।
किसी भी व्यक्ति की कुंडली में आज की तारीख में किसी भी राशि से अगर शनि केंद्र में है तो शशक योग बनेगा। शशक योग पंच महापुरुष योगों में श्रेष्ठ माना गया है, श्रेष्ठतम माना गया है। और यदि आपके कर्म अच्छे हैं तो शनिदेव आपको वहां पहुंचाएंगे जहां आपने सोचा नहीं होगा। और यही नहीं, शनिदेव की दृष्टि मेष राशि वालों के लिए चतुर्थ भाव पर है, सुख भाव पर है। काम अच्छा रहेगा तो मानसिक शांति रहेगी, कर्म अच्छा नहीं रहेगा तो अशांति रहेगी। माता के स्वास्थ्य पर थोड़ा सा विपरीत प्रभाव पड़ सकता है, लेकिन कुल मिलाकर यह जो शनिदेव का राशि परिवर्तन है मेष राशि वालों के लिए किसी वरदान से कम नहीं है, बहुत अच्छा है।
जी शास्त्री जी, वृषभ राशि की अगर हम बात करें तो उस पर क्या असर रहने वाला है?
वृषभ राशि के योग कारक हैं शनि, यानी वृषभ राशि वालों का अगर कर्म अच्छा है, सात्विक कर्म करते हैं, ईमानदारी से चलते हैं, जिंदगी में साढ़े साती का दुष्प्रभाव नहीं पड़ सकता। कारण यह है कि वृषभ राशि अथवा वृषभ लग्न के लोगों के लिए शनिदेव राजयोग कारक कहे गए हैं अकेले, और यह गोचर उनके भाग्य भाव में जा रहा है, वृषभ राशि के नवम भाव में जा रहा है, धर्म भाव में जा रहा है। निश्चित रूप से धर्म के प्रति उन्नति बढ़ेगी, स्पिरिचुअल पावर ज़्यादा से ज़्यादा इकट्ठा करेंगे। एक और अच्छी बात है, अगर आप आध्यात्मिक रूप से आगे हैं तो कहीं न कहीं ईश्वर से साक्षात्कार भी हो सकता है, क्योंकि शनिदेव प्योर आध्यात्म के देवता हैं।
जी।
कई बार देखा गया है कि भाग्य भाव में शनि के पहुंचने से थोड़ा सा स्लो मोशन में भाग्योदय होता है, या जो आपका काम एक हफ्ते में होना चाहिए वो दस दिन ले लेगा, बारह दिन ले लेगा, क्योंकि शनि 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 का जो खेल हो शनि शनि है, धीरे धीरे है। लेकिन वृषभ राशि के लिए भी ज़्यादा नुकसानदेह नहीं है। यहाँ से इनकी दृष्टि जो है वो लाभ पर है, तो अच्छे काम से लाभ की वृद्धि होगी और खराब काम से लाभ में रुकावट होगी।
जी।
ये सारा आपके चाल चेहरा चरित्र पर ही निर्भर है। बिल्कुल मानिए, शनिदेव बहुत बड़े देवता हैं।
जी शास्त्री जी, वहीं जिस तरीके से हम लगातार बात कर रहे हैं कि क्या प्रभाव पड़ता है राशियों पर और साढ़े साती का जो है कई राशियों पर इसका अच्छा परिणाम भी मिलता है कई राशि वालों को, तो इसके लिए किसी तरह के कोई उपाय भी होते हैं जिनको करने से लाभ मिले?
हाँ, देखिए, अलग अलग राशियों का उपाय अलग है, लेकिन एक परमानेंट शनिदेव का जो सबसे बड़ा उपाय है, दशरथ कृत शनि स्तोत्र है, शनि के मंत्र हैं, शनि के वैदिक मंत्र हैं, और सबसे बड़ा उपाय है शनिदेव का, आप पीपल के वृक्ष का आरोपण करें, मतलब पीपल का पेड़ लगाएं, कोई भी फलदार वृक्ष लगाएं, शनिदेव बिल्कुल प्रसन्न हो जाएंगे।
जी।
पीपल से अति प्रसन्न होंगे। शनिदेव को अगर खुश करना है, आप एक नहीं दो नहीं अगर पांच लगाएं, आनंद आ जाएगा। हमने तो बहुत लोगों से करवाया हुआ और खुद भी किया हुआ है। तो पीपल का वृक्ष लगाकर शनिदेव के किसी भी दोष से बचा तो जा सकता है, लेकिन काम भी अच्छे करने पड़ेंगे।
अगली राशि हमारी है मिथुन। तो मिथुन की अगर हम बात करें, मिथुन राशि वालों पर क्या प्रभाव पड़ेगा?
जी, मिथुन राशि वालों, आपके अष्टम भाव में शनिदेव जा रहे हैं। अष्टम भाव लोहे का पाया होता है।
स्वास्थ्य की दृष्टि से मिथुन राशि वालों को आर्थराइटिस से बचना पड़ेगा।
जी।
और लोहे के पाए पर शनिदेव जा रहे हैं। एक और अच्छी बात है कि इनकी दृष्टि धन भाव पर पड़ेगी। वेल्थ वाइज आकस्मिक धन प्राप्ति का योग भी बनेगा और एकाएक खर्च भी हो जाएगा। यानी ये भी हो सकता है कि आपसे कोई उधार मांग के ले जाए एक मोटा अमाउंट कि हम अगले महीने दे देंगे या इतने दिन में दे देंगे और वो न दे पाए।
जी।
अष्टम शनि मिथुन राशि के लिए बहुत अच्छे नहीं कहे जा सकते। ये कारण यही है कि अष्टम का मतलब कि आप देख लो जीवात्मा ने क्या कर्म किया है। आपके कर्म अच्छे हैं तो शनिदेव बिल्कुल कष्ट नहीं देंगे, लेकिन अच्छा नहीं कहा जा सकता।
जी। तो इसके लिए कोई उपाय, जिस तरीके से आपने कहा कि हर राशि का एक अपना अलग उपाय भी होता है, साथ ही साथ जैसे पीपल का वृक्ष लगाना आपने बताया, उसी तरह से अलग-अलग राशियों की अगर हम बात करें तो मिथुन राशि वालों के लिए क्या उपाय है?
मिथुन राशि के जो जातक हैं, आमतौर पर तो लोग हनुमान चालीसा पढ़ते हैं, सुंदरकांड पढ़ते हैं, लेकिन जो प्रैक्टिकल है वो शनि स्तोत्र है और वृक्षारोपण।
जी।
वृक्षारोपण आप जितना करेंगे आपके ग्रह उतने अच्छे रहेंगे। या शनि के जो भी ओम शनय नमः या ओम शनैश्चराय नमः या ओम प्राम प्रीम प्रौं सह शनय नमः या शन्नो देवी रभिष्टय आपो भवन्तु पीते संयोरभिस्रवन्तु नः या नीलांजन समाभासम आदि बड़े सारे मंत्र हैं। कोई भी मंत्र आप कर सकते हैं और मंदिर वाले पंडित जी से पूछ लेंगे तो भी बता देंगे, शनिदेव प्रसन्न रहेंगे। लेकिन ध्यान रहे, कर्म हम इसलिए पहले नंबर पर रखते हैं कि कर्म ही शाश्वत सत्य है। आप सांस ले रहे हैं वो भी कर्म है, तो अच्छे कर्म करेंगे तो शनिदेव दंड कम देंगे और बुरे करेंगे तो किसी भी राशि का होगा, छोड़ेंगे नहीं।
जी, तो जिस तरीके से हम लगातार चर्चा कर रहे हैं, सभी राशियों पे कर्म का बहुत बड़ा प्रभाव है।
कर्म का ही प्रभाव है।
जी।
कर्म प्रधान विश्व करी राखा जो है बाबा तुलसी ने कहा, वो बिल्कुल सही कहा है। और वासुदेव कृष्ण ने भी कहा है कि कर्म ही सब कुछ है।
जी।
मैं कह रहा हूँ कि हम सांस ले रहे हैं तो कर्म कर रहे हैं। सांस लेने वाला कर्म नहीं करेंगे, सांस रोक लेंगे तो फिर हम रुक जाएंगे।
बिल्कुल।
तो कर्म मित्रों सर्वोपरि है किसी भी काम में। चाल चेहरा चरित्र ठीक रहेगा, ग्रह ठीक रहेंगे।
जी, अगली राशि कर्क, तो कर्क राशि वालों के लिए साढ़े साती का क्या महत्व है और किस तरीके के प्रभाव पड़ने वाले हैं?
कर्क राशि के लिए शनिदेव अकेली ऐसी राशि है, कर्क लग्न या कर्क राशि के लोगों के लिए शनि मारक होते हैं, नुकसानदेह होते हैं। कर्क राशि वालों, आपके सप्तम भाव में शनिदेव पहुंच गए हैं। यहाँ दो फायदा आपको है, एक तो केंद्रगत हो गए हैं तो शशक योग बन गया है, और दूसरा अष्टम भाव के स्वामी हो गए हैं तो थोड़ा सा बिजनेस में दिक्कत भी आ सकती है। आप शशक योग का फायदा उठाइए, नया काम शुरू कर सकते हैं, व्यापार शुरू कर सकते हैं। और यहाँ से सप्तम भाव से शनिदेव भाग्य भाव को देख रहे हैं, सप्तम भाव को देख रहे हैं।
उतने खराब नहीं है, लेकिन कर्क राशि के लिए हार्म है शनिदेव, मारक होते हैं। अगर अपने घर में ना होते तो फिर बड़ी दिक्कत करते।
जी।
सबसे बड़ी खुशी है सभी राशियों के लिए, सबसे बड़ी खुशी है कि शनिदेव अपने घर में गए हैं, मकर राशि में गए हैं, उतने हार्म नहीं करेंगे।
जी।
जी।
तो कर्क राशि वालों के लिए कोई उपाय इस तरीके के कि जिससे वो बच सकें?
कर्क राशि के लोग प्रयास करें कि अगर संभव हो तो कोई न कोई काले वस्त्र जरूर धारण करें।
जी।
इसका बड़ा हमने प्रैक्टिकल उपाय भी करवाया और देखा भी है। काले वस्त्र धारण करें और शनिदेव का कोई भी सरल सा वैदिक मंत्र जरूर पढ़ें। पीपल के पेड़ के पास दिया जरूर जलाएं और अपनी पूरी हाइट यानी अपने हाथ का साढ़े तीन हाथ अपने हाइट का धागा लेकर काला धागा पीपल की शाखा में भागें, बांधें और अगर संभव हो तो शनिवार के दिन पीपल की परिक्रमा करें। जितना ज़्यादा संभव हो, कम से कम ग्यारह बार करें, बिल्कुल शनिदेव प्रसन्न रहेंगे। लेकिन याद रहे, कर्म को मैं फिर यहाँ कहता हूँ वो सर्वोपरि है।
तो बढ़ते हैं आगे, सिंह राशि की बात करते हैं। सिंह राशि के जातकों के लिए ए, क्या कुछ प्रभाव पड़ने वाला है?
सिंह राशि के जातकों के लिए भी शनिदेव हार्म होते हैं, मारक कहे गए हैं, नुकसानदेह कहे गए हैं।
जी।
लेकिन मकर राशि में सूर्य से शनि के जाने से, छठे भाव में जाने से त्रिफट एकादशे शनि सर्वारिष्ट विनश्यति। शनिदेव जब किसी भी राशि से तीन छः ग्यारह में चले जाते हैं तो सभी अरिष्टों का शमन करते हैं। अब सिंह राशि किसकी है? उनके पिताजी की है।
जी।
शनिदेव पिता से हमेशा खर खाए रहते हैं, लेकिन यहाँ पर वो जो तहस नहस करेंगे, छठे भाव को करेंगे, शत्रु भाव को करेंगे, शत्रु बनेंगे भी, नष्ट होंगे, तो शत्रु पक्ष तो आपका खत्म हो जाएगा। लेकिन वहाँ ऋण, रोग और शत्रु तीन प्रधान भाव है, यानी आप पर कर्जा भी चढ़ सकता है या आपका स्वास्थ्य थोड़ा तंग कर सकता है। और स्वास्थ्य क्या है कि शनिदेव मकर राशि में है, तो मकर राशि में जो शरीर का भाग आता है वो आमतौर पर घुटना आता है और जितने भी ज्वाइंट्स आते हैं, तो जोड़ों के दर्द से बचें, अर्थराइटिस से बचें। शनिदेव मकर राशि में जाकर सिंह राशि के लिए उतने नुकसानदेह नहीं सिद्ध होंगे।
तो सिंह राशि वालों के लिए अगर हम उपायों की बात करें तो क्या कुछ उपाय उन्हें अपनाने चाहिए?
आ, एक तो ये जो मैं वृक्षारोपण बता रहा हूँ, वृक्षारोपण मित्रों इसलिए बता रहा हूँ कि शनिदेव पीपल से अति प्रसन्न होते हैं और सूर्य का वृक्ष है श्री वृक्ष यानी बेल, बेल लगाएं या भगवान शिव यानी रुद्राभिषेक कराएं।
जी।
एक रुद्राभिषेक भी अगर लोग कराएं, जैसे अभी आपने मेष राशि का, का कहा,
जी।
ये भी अच्छा उपाय है कि मेष राशि के जो लोग हैं अगर अनार के रस से भगवान शिव का रुद्राभिषेक कराएं तो शनि थोड़ा सा खुश हो जाएंगे।
इसी तरह वृषभ राशि के भी जो लोग हैं, दही से, दूध से, मिश्री से भगवान शिव का रुद्राभिषेक कराएँ तो साढ़े साती के दुष्प्रभाव कम किए जा सकते हैं। मिथुन राशि के लोग भी, मिथुन राशि के लोगों को साढ़े साती से बचने के लिए गन्ने के रस से अगर रुद्राभिषेक करवाएँ बहुत अच्छा रहेगा, आपको प्रत्यक्ष लाभ मिलेगा इसका। और इसी प्रकार मैं इसलिए दोहरा रहा हूं मित्रों कि रुद्राभिषेक से रुतम दुखम नाशयति, यानी जितना भी बड़ा दुख हो वो नष्ट हो जाता है भगवान रुद्र की पूजा से। कर्क राशि के लोग दूध से तो करवा ही सकते हैं, गुलाब जल से, गंगा जल से बहुत अच्छा रहेगा। और इसी तरह से सिंह राशि के जो लोग हैं, बेल के रस से, अनार के रस से, गन्ने रस कोई भी हो, बहुत अच्छा रहेगा। मित्रों, रुद्राभिषेक करके भी शनिदेव के दुष्प्रभावों को कम किया जा सकता है।
जी। अगली राशि कन्या राशि है, तो कन्या राशि के जातकों के लिए क्या कुछ प्रभाव पड़ने वाला है?
कन्या राशि के जातकों के लिए शनिदेव मूल त्रिकोण में आ गए, आपके पंचम भाव में आ गए हैं। अगर आप पावर का सही उपयोग करेंगे तो एक ऐसा अप्रत्याशित परिणाम आप हासिल करेंगे कि लोग देखते रह जाएंगे। पंचम भाव में शनि, संतान से रिलेटेड थोड़ी सी चिंता बढ़ सकती है, लेकिन कर्म ठीक रहेगा तो चिंता भी नहीं रहेगी। बच्चों के प्रति आपको सतर्क रहना होगा और यदि आप विद्यार्थी हैं और आपकी उम्र 16 वर्ष से ज़्यादा है तो फिर आपको पढ़ाई में और मेहनत करनी पड़ेगी। शनिदेव 16 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को तंग नहीं करते, उससे ज़्यादा उम्र के बच्चों को छोड़ते नहीं। यानी शिक्षा प्रतियोगिता में यदि आप बैठना चाह रहे हैं तो बिल्कुल शनिदेव को याद करिए, बहुत अच्छा रहेगा। कन्या राशि के लिए शनिदेव का गोचर बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है।
और कन्या राशि के उपायों की अगर हम बात करें,
कन्या राशि के स्वामी बुध हैं और इनका भी गन्ने के रस से शनिदेव का शनि स्तोत्र या हनुमान चालीसा, सुंदरकांड, जो आपको लगे कि सहज है, सरल है, या शनिदेव के तमाम मंत्र बहुत सारे हैं, उसका पाठ करें, उसका जप करें, बिल्कुल ठीक रहेगा। मैं आपको भी कह रहा हूँ, कर्म पर रखिए ध्यान, कर्म को देखते रहिए। कश्चाहम का चमे शक्ति ही इति चिंत्याम मुहुर्मुहुः, यानी आप अपने आप का आत्मावलोकन करते रहिए, चिंतन करते रहिए, बिल्कुल ठीक रहेगा।
जी। तुला राशि की बात करें तो तुला राशि पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है?
तुला राशि के लिए भी, जैसे मैंने कहा कि वृषभ राशि के लिए शनि राजयोग कारक है, तुला राशि के लिए शनिदेव कभी भी हार्म नहीं होते, नुकसानदेह नहीं होते।
और राजयोग कारक होते हैं। किसी भी जातक की जन्म कुंडली अगर वो तुला लग्न में पैदा हुए हैं तो शनिदेव उतना हार्म नहीं करते, क्योंकि योग कारक यानी उस कुंडली के वो प्रधानमंत्री होते हैं, वो जो चाहेंगे वही होगा। शनिदेव के इशारों पर ही वो कुंडली नाचती रहेगी। तुला राशि वालों के लिए शनिदेव का चतुर्थ भाव में गोचर यानी माता से संबंधित कुछ दिक्कतें तो आ सकती हैं, मानसिक अशांति आ सकती है, लेकिन क्योंकि शनिदेव योग कारक होकर शशक योग बना रहे हैं, इसलिए भूमि, भवन, जमीन, जायदाद से जुड़े जितने मामले हैं आपके पक्ष में होंगे। मकान खरीद सकते हैं और वाहन भी खरीद सकते हैं। ये यूँ समझिए कि तुला राशि वालों के लिए शनिदेव का मकर राशि में जाना किसी वरदान से कम नहीं है, बशर्ते कर्म का ध्यान रखना पड़ेगा।
जी, तो तुला राशि वालों के लिए उपाय?
सर्वोत्तम उपाय है तुला राशि वालों के लिए, आप कोई भी काम करिए, कुछ भी पहनिए, लेकिन स्काई ब्लू, एमेथिस्ट, ब्लैक, इन तीनों में से कोई न कोई कलर आप अपने ऊपर धारण करिए। ये मानिए कि शनिदेव आपके जीवन का अभिन्न अंग है। शनिदेव के सामने आप सरेंडर रहेंगे, कहेंगे ठीक है आगे बढ़ो। दूसरा सबसे बड़ा और सरल उपाय है शनिदेव का गायत्री मंत्र या वैदिक मंत्र, ओम शन्नो देवी रविष्ट आपो भवन्तु पीते संयो रविस्रवन्तु नः, या इसको आप संपुट के साथ भी कर सकते हैं, लेकिन मंत्र आप कहीं मंदिर के पंडित जी से इसको उच्चारण करवा के शुद्ध करवा के लें, वो ज़्यादा ठीक रहेगा, सबसे अच्छा रहेगा। आपको कुछ चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, बस अपने कर्म को ठीक रखिए, आगे बढ़ते रहिए।
तो शास्त्री जी अगली राशि है वृश्चिक, तो वृश्चिक राशि वालों के लिए क्या कुछ प्रभाव पड़ने वाले हैं?
अभी आ, मैंने आपसे कहा ना कि त्रिखट एकादशे शनि सर्व अरिष्ट विनश्यति, तो वृश्चिक राशि वालों को बहुत बहुत शुभकामनाएं। पिछले लगभग आठ वर्षों से जो साढ़े साती आपको तंग कर रही थी वो चली गई, उतर गई, अतः अब आप प्रसन्न हो जाइए। उस तरह के कर्म करिए कि आने वाले समय की जो ढैया है वो आपको तंग न करे। तो आपके पराक्रम भाव में शनिदेव वृश्चिक राशि के पराक्रम भाव में जा रहे हैं, यानी तृतीय भाव में जा रहे हैं। जैसे मैंने कहा त्रिखट एकादशी शनि सर्वारिष्ट विनश्यति, तीन छह ग्यारह के शनि सभी अरिष्टों का शमन करेंगे। आप में उत्साह बहुत आ, जा, आ जाएगा, हाइपर एक एक्टिविटी शुरू हो जाएगी। बट तीसरा भाव भाई का भी होता है, अपने अंदर ईगो मत आने दीजिए, भाइयों से मतभेद मत होने दीजिए, बुजुर्गों का आशीर्वाद लेते रहिए। वृश्चिक राशि के लिए भी शनिदेव का मकर राशि में जाना बहुत अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं है। स्वभाव में उग्रता न लाएं, रणनीतियों को गोपनीय रखते हुए कार्य करेंगे, बहुत सफल रहेंगे।
जी, तो अगली राशि का रुख कर लेते हैं, धनु राशि अगली राशि है। धनु राशि के जातकों के लिए क्या प्रभाव रहने वाला है?
धनु राशि के जातकों को तो 2019 जो है काफ़ी परीक्षा लिया, लेकिन आपके ऊपर से साढ़े सात शनिदेव तो चले गए, लेकिन साढ़े सात ही नहीं गई है। रिलीफ मिल जाएगा आपको, जितना दुष्प्रभाव था उतना आपको नेगेटिव नहीं मिलेगा शनि का प्रभाव। अब आपकी राशि पर धनु राशि वालों को शनि से रिलेटेड जो नेगेटिव प्रभाव पड़ेगा वो 17 जनवरी 2023 छः महीने माइनस कर दीजिए, उतना पड़ेगा। यानी यूँ समझिए कि जून जुलाई 2022 से, जून जुलाई 2022 से धनु राशि वालों पर थोड़ा सा जाति साढ़े साती तंग करेगी, तब तक आप आनंद लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब शनि के अलग हो जाने से बृहस्पति का पूरा प्रभाव आपको मिलेगा, केतु साथ में रहेंगे। केतु चूंकि छायाग्रह है तो बृहस्पति के पावर को और वो बढ़ा देंगे। तो धनु राशि वालों के लिए 24 जनवरी के बाद बहुत अच्छा समय।
जी शास्त्री जी, जिस तरीके से आपने जिक्र किया कि जो साढ़े साती है वो जाते वक्त भी कुछ ऐसी चीज़ें होती है जो उसके प्रभाव होते हैं वो काफ़ी कई बार परेशान करते हैं।
वो फिक्स है। क्या होता है कि कई बार कर्मों का लेखा जोखा जो है, आदमी थोड़ा सा जब रिलैक्स होता है तो आलसी हो जाता है।
जी।
तो जाते जाते 200 दिन की जो साढ़े साती होती है, 2501 दिन से 2700 दिन तक किसी भी व्यक्ति के लिए वो साढ़े साती का जो वास होता है मनुष्य के गुदा स्थान पर होता है, बहुत पैनिक होता है। इसलिए जाति साढ़े साती से बचने के लिए, और वही साढ़े साती है, अगर वो जाति साढ़े साती कष्ट न दे तो लोग याद नहीं करेंगे।
जी।
वो जाते जाते इतना तंग कर देती है कि लोग नाम से घबराते हैं।
जी।
तो कर्म अच्छे करते रहिए। धनु राशि के लिए जाती हुई साढ़े साती जुलाई 2022 से जनवरी 2023।
जी, तो धनु राशि के जो जातक हैं उनके लिए कुछ उपाय?
बिल्कुल, धनु राशि के जातक जितना आप भगवान शिव का रुद्राभिषेक करेंगे, गुरुदेव बृहस्पति की राशि है, शिव को प्रसन्न करेंगे आपसे एकदम शनिदेव प्रसन्न रहेंगे। कृष्ण को प्रसन्न करेंगे, शनिदेव एकदम प्रसन्न रहेंगे। ओम नमो भगवते वासुदेवाय भी चलेगा आपके लिए, क्योंकि विष्णु प्रधान मंत्र है। तो भगवान शनि जो है वो भगवान कृष्ण के परम भक्त हैं, और इसीलिए उन्होंने अपना शरीर मांगा हुआ है कि जो कृष्ण का शरीर होगा वो मेरा शरीर होगा। तो दोनों ही जो है काले श्याम, श्याम वो भी श्याम ये भी श्याम, इसीलिए तो भगवान विष्णु की आराधना करेंगे, शनिदेव प्रसन्न रहेंगे।
आगे बढ़ते हैं, मकर राशि की बात करते हैं। मकर राशि के जो जातक हैं उन पर किस तरीके का प्रभाव पड़ेगा?
जी, मकर राशि एक तो कहने के लिए कि आपकी साढ़े सातें शुरू हो गई है, और दूसरा आपका शशक योग भी शुरू हो गया है। तो साढ़े साती की दृष्टि से देखें तो थोड़ा सा पैनिक आप कह सकते हैं, लेकिन चूँकि शनि का अपना घर है, शनिदेव मकर राशि में है, शशक योग बनेगा। समाज में आप देखिए, अगर आप सही रणनीति का प्रयोग करेंगे तो समाज में या चुनाव से संबंधित कोई न कोई आपको पद मिलेगा, जिम्मेवारी मिलेगी। चुनाव से संबंधित जितने लोग हैं, शनि से प्रभावित, मकर राशि से प्रभावित, उनके लिए बहुत अच्छा समय आया हुआ है। व्यापार भी जो लोग कर रहे हैं उनके लिए भी बहुत अच्छा समय आया हुआ है। लेकिन साढ़े साती का भी मध्य अभी जो आरंभ है तो ये थोड़ा सा तंग करेगा, मानसिक रूप से तंग करेगा। बुजुर्गों की मदद करिए, परिवार के बड़े सदस्यों की मदद करिए, ज़रूरतमंदों की मदद करिए, साढ़े साती बहुत अच्छी रहेगी। और मकर राशि में शनिदेव के रहते इनकी दृष्टि आपके पराक्रम भाव पर पड़ेगी, सप्तम यानी पत्नी भाव पर पड़ेगी और कर्म भाव पर पड़ेगी। पराक्रम, पत्नी, कर्म, ये तीनों प्रभावित हो गए। कर्म भाव पिता का भी है, तो पत्नी का स्वास्थ्य थोड़ा सा तंग हो सकता है, स्वास्थ्य से रिलेटेड परेशानियां आ सकती हैं और भाइयों से थोड़ा सा मतभेद हो सकता है क्योंकि शनि की दृष्टि पराक्रम भाव पर है। इन जनरल मकर राशि वालों के लिए शनिदेव बहुत अच्छे हैं।
तो शास्त्री जी, मकर राशि वालों को क्या कुछ उपाय करने चाहिए?
इनके तो इष्ट देव शनिदेव हैं, इनके राशि शनिदेव हैं। अपने शनिदेव को प्रसन्न करिए और प्रयास करिए कि काले वस्त्र जरूर पहनिए। मकर और कुंभ राशि वालों को तो वैसे भी काले वस्त्र, नीले वस्त्र और एमेथिस्ट कलर के वस्त्र जरूर पहनने चाहिए, बहुत अच्छा रहेगा। और शनि स्तोत्र का पाठ अपने जीवन का आधार बना लीजिए और शनिवार को अगर संभव हो तो सरसों का तेल यानी ज़रूर दान करिए। तेल दान से शनिदेव बहुत प्रसन्न रहते हैं, अन्न दान से बहुत प्रसन्न रहते हैं। उड़द दान करिए, बहुत अच्छा रहेगा। दान और भावनाओं को समझने वाले जो लोग हैं उनको शनिदेव प्रसन्न नहीं कर, परेशान नहीं करते।
जी, आगे बढ़ते हैं, कुंभ राशि की बात करते हैं। तो कुंभ राशि के, के जो जातक हैं उनके लिए किस तरीके के प्रभाव पड़ने वाले हैं?
कुंभ राशि देखिए, कुंभ राशि के स्वामी भी शनिदेव हैं और अपने राशि के स्वामी अपने ही घर में व्यय भाव में जा रहे हैं, हानि भाव में।
जी।
मित्रों, कुंभ राशि वालों के लिए शनिदेव लोहे के पाए पर चले गए हैं। अपने घर में है लेकिन अच्छी अवस्था में नहीं है। आप यूँ कहिए कि हाउस अरेस्ट, तो कोई व्यक्ति अपने घर में नज़रबंद कर दिया गया हो, कुछ इस तरह का।
जी।
यानी आपको पूरी छूट नहीं मिलेगी शनिदेव से, इसलिए हर कार्य, हर निर्णय, हर रणनीति बहुत सोच विचार कर चलेंगे तो सफल रहेंगे, नहीं तो Jyotish के अनुसार लग्नेश द्वादश यानी हानि भाव में चला गया तो दिक्कत करेगा। तो कुंभ राशि वालों को फूक फूक कर चलने की ज़रूरत है, डरने की ज़रूरत नहीं है। और जितना महादेव का रुद्राभिषेक करेंगे, अच्छे कर्म करेंगे, ज़रूरतमंदों की मदद करेंगे, बिल्कुल ठीक रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं।
जी, तो कुंभ राशि के जो जातक हैं उनके लिए उपाय कुछ?
सबसे बड़ा उपाय इनके लिए वह कि गन्ने के रस से रुद्राभिषेक करें, गुलाब जल से रुद्राभिषेक करें और सरसों के तेल से अगर रुद्राभिषेक करते हैं तो पूरा उद्धार हो जाएगा। मित्रों, मकर और कुंभ राशि के जो लोग हैं, क्योंकि इन दोनों राशियों के स्वामी शनि हैं, अगर वो सरसों के तेल से रुद्राभिषेक करते हैं भगवान शिव का, तो वेद में कहा गया है सार्षपेड़ैव तैलेन शत्रुनाशो भवेदिभिः। सरसों के तेल से यदि आप रुद्राभिषेक करते हैं तो शत्रुओं का नाश होता है और ग्रह शत्रुओं का भी नाश होता है। यानी आपकी जन्म कुंडली में छः आठ बारह में जितने भी ग्रह हैं उनके दोषों में कमी आती है, तो सरसों के तेल से रुद्राभिषेक कर सकते हैं। लेकिन आप कभी भी सरसों के तेल से रुद्राभिषेक करें तो उसके बाद दूध से रुद्राभिषेक जरूर करें।
जी, तो आगे बढ़ते हैं, मीन राशि की बात करते हैं। मीन राशि के जातक जो हैं वो उन पर किस तरीके का प्रभाव पड़ेगा?
मीन राशि के जातक आपके लिए शनिदेव मकर राशि यानी लाभ स्थान में चले गए हैं। यद्यपि वो व्यय स्थान के स्वामी हैं, खर्च के स्वामी हैं, लाभ स्थान में गए हैं, लाभ स्थान में गए हैं तो लाभ कराएँगे, लेकिन वो व्यय के भी स्वामी हैं तो व्यय भी कराएँगे। यानी आय और व्यय आपका बराबर रहेगा, जितना कमाएँगे उतना खर्च होगा, लाख कमाएँगे एक लाख एक खर्च होगा। अपने खर्च पर आप नियंत्रण करिए, रखिए। शनिदेव एकादश भाव में गए हैं, ध्यान रखिए। बड़े भाइयों से संबंध न बिगड़ने पाए अगर आपके परिवार में है। प्लस आप संगति का विशेष ध्यान रखिए। कई बार देखा गया है कि एकादश शनि व्यक्ति को ड्रग्स की तरफ ढकेलता है, नशा की तरफ ढकेलता है। व्यक्ति मदिरा पीने लगता है और भी जितने ड्रग्स हैं आजकल वो लेते हैं। तो मीन राशि वालों के लिए इससे बचना चाहिए। मीन राशि के जातक, क्योंकि मीन राशि के स्वामी बृहस्पति हैं, अगर वह व्यक्ति मदिरा पान करता है या ड्रग्स लेता है या बुरे कर्म में लगा रहता है तो शनिदेव कहीं भी रहेंगे, छोड़ेंगे नहीं। प्लस बृहस्पति भी रुष्ट हो जाएँगे अपने राशिश को, क्योंकि बृहस्पति जो है धर्म के देवता हैं, आपके शरीर के ऊपर बृहस्पति का प्रभाव है, आपके अंतर्मन में गुरुदेव बृहस्पति विराजमान है, आप मुंह के जरिए मदिरा चढ़ा रहे हैं, तो वो नुकसान करेंगे। अतः मदिरा पान से बचें, शराब के सेवन से बचें, अच्छे कर्म करें।
तो मीन राशि वालों के लिए उपाय?
सर्वोत्तम उपाय है मीन राशि के लिए भगवान विष्णु, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, शनि बिल्कुल प्रसन्न रहेंगे। याद रखिए, शनि आपके लिए अशुभ नहीं है, उन्हें आप अशुभ कर सकते हैं, अशुभ नहीं है। तो शनिदेव से संबंधित आम का वृक्ष लगाइए, पीपल का वृक्ष लगाइए और जामुन का वृक्ष, आप जामुन का वृक्ष लगाइए, बहुत अच्छा रहेगा। आम, जामुन, नीम का लगाइए, बहुत अच्छा रहेगा। फलदार वृक्ष पर, पर ये शनि के जो प्रभावी वृक्ष हैं, पीपल और आम, ये सब बहुत अच्छे रहेंगे। लेकिन मदिरा पान करेंगे तो शनिदेव, फिर तो आप शनि के चंगुल में आ गए, फिर आप नहीं बचेंगे।
तो शास्त्री जी, आपको बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और इन तमाम उपायों को बताने के लिए। तो ये थे वरिष्ठ ज्योतिषी पंडित जय गोविंद शास्त्री जी, जो आज हमारे साथ इस खास पेशकश में जुड़े थे और जिन्होंने तमाम उपाय हमारे साथ साझा किए। शनि के ट्रांजिट के बारे में इन्होंने हमें बताया, साथ ही साथ साढ़े साती के असर को कैसे कम किया जाए उसको लेकर भी कई उपाय यहाँ पर शास्त्री जी ने हमें बताए। तो इन तमाम उपायों का इस्तेमाल कर आप जो साढ़े साती का असर है, जो शनि के जो दुष्प्रभाव हैं, उन्हें कम कर सकते हैं और अपने जीवन में इन तमाम उपायों का लाभ आप ले सकते हैं। तो आप जुड़े रहिए और देखते रहिए अमर उजाला।